तो Pixel 3 को मैं पिछले तीन महीने से यूज़ कर रहा हूँ और जो अनबॉक्सिंग वाला मैंने वीडियो दिया था उसमें भर भर के लोगों का कमेंट आया कि Pixel 3 को हम लोग 2022 के लिए कंसीडर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे काफ़ी लोगों को कमेंट में ऑलरेडी रिप्लाई कर दिया हूँ, लेकिन क्वेश्चन का जो आंसर है वो एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है। हमें कुछ पॉइंट के बारे में बात करना पड़ेगा, फिर हम लोग डिसाइड कर पाएंगे कि Pixel 3 2022 के लिए कैसा डिवाइस होने वाला है। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या हम लोग 2022 के लिए Pixel 3 को कंसीडर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा यही Pixel 3 का डिजाइन लैंग्वेज के ऊपर। तो फ़ोन काफ़ी हल्का है, केवल 148 ग्राम का एक फ़ोन है। आपको सामने गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाता है, पीछे भी इसका गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है, एल्यूमिनियम फ्रेम है। केवल यहाँ पे आप लोग सिंगल सिम का यूज कर सकते हो और एक ई सिम का यहाँ पे आपको सपोर्ट मिल जाता है, जो कि 2022 में आप ई सिम के हिसाब से काफ़ी ये ट्रेंडिंग होने वाला है। तो ई सिम का आपको सपोर्ट मिलता है। साथ ही साथ फ़ोन IP68 dust और वाटर रेसिस्टेंट को भी सपोर्ट करता है। अगर आपका फ़ोन गलती से यहाँ पे पानी में गिर जाता है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ओवरऑल फ़ोन का जो डिज़ाइन लैंग्वेज है वो काफ़ी मॉडर्न है, छोटा सा फ़ोन है, लेकिन अगर आप फ्रंट की तरफ से फ़ोन को देखोगे आपको थोड़ा सा ऑड लगेगा, क्योंकि ये 2018 का एक फ़ोन है और दिखने में ये थोड़ा सा फ्रंट से आपको बेकार लग सकता है, लेकिन अगर पीछे का डिज़ाइन लैंग्वेज आप देखोगे तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। केवल अगर आप डिस्प्ले का ये मोटा मोटा बेजल कंसीडर कर लेते हो तो ओवरऑल लुक्स एंड डिजाइन में आपको कोई दिक्कत इस फ़ोन में नहीं है। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं इसी फ़ोन का प्रोसेसर के ऊपर। तो यहाँ पे प्रोसेसर यूज किया गया है स्नैपड्रैगन 845 प्रोसेसर, जो कि एक 10 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है। और इस प्रोसेसर को लेते आप कोई भी काम, मल्टीटास्किंग, एडिटिंग, गेमिंग, हर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा स्मूथली कर सकते हो। आपको गेमिंग में कोई दिक्कत नहीं होगा, आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हो, आप मल्टीपल ऐप्स स्टार्ट कर सकते हो एक ही साथ, एक ही साथ आप 2-3 गेम्स भी खेल सकते हो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। 845 जो प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा कैपेबल प्रोसेसर है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम लोग अपडेट की बात करें तो फिलहाल जब फ़ोन आया था 2008 में तो एंड्रॉयड 9 के साथ आया था, लेकिन आज के डेट में ऑलरेडी एंड्रॉयड 12 का अपडेट आ चुका है। साथ ही साथ सिक्योरिटी पेज जो है वो भी आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहता है। तो अपडेट के मामले में फ़ोन जो है वो पूरा आपको लेटेस्ट मिल जाता है। यहाँ पे अगर हम लोग डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले भी काफ़ी आपको अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे OLED display का यूज किया गया है, HDR10 का सपोर्ट है, 5.5 इंच का आपको एक डिस्प्ले मिल जाता है। यहाँ पे अगर हम लोग पिक्सल रेजुलेशन की बात करें तो ten eighty P into two one six zero का पिक्सल है, Eighteen is to nine ratio वाला ये फ़ोन है, लेकिन आपको फ्रंट में थोड़ा बेजल देखने को मिलता है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट मिलता है। तो ओवरऑल डिस्प्ले जो है वो आपको एकदम फ्लैगशिप एक्सपीरियंस देगा इस फोन के साथ। नेक्स्ट बात हम लोग करेंगे इसी फोन का साउंड क्वालिटी को लेके। तो इस फोन में काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी का यूज किया गया है। डुअल स्टीरियो स्पीकर है, ऊपर आपको फ्रंट में एक स्पीकर मिल जाता है, नीचे आपको बटन में एक स्पीकर मिल जाता है, जिसके कारण फोन का जो ओवरऑल साउंड एक्सपीरियंस है वो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। फोन में आपको 3.5 पॉइंट mm जैक का सपोर्ट नहीं मिलता है, जो कि आप कह सकते हो हर एक फ्लैगशिप में आपको 3.5 mm जैक का सपोर्ट नहीं मिलता है। नेक्स्ट बात करेंगे इसी फोन का सबसे बड़ा जो यूएसपी है वो है इसका कैमरा। यहाँ पे आपको फ्रंट में 8 प्लस एट मेगापिक्सल का एक डुअल लेंस मिल जाता है, जिसके कारण फ्रंट का कैमरा जो है वो आपको काफ़ी तगड़ा देखने को मिलता है। यहाँ पे आप 8 प्लस आठ मेगापिक्सल में ना जाके आप यहाँ पे कुछ इमेज रिजल्ट देख सकते हो, जो कि काफ़ी तगड़ा रिजल्ट आपको प्रोवाइड करता है। बैक में यहाँ पे 12.2 मेगापिक्सल का कैमरा है, जिसके कारण चाहे डे लाइट में हो चाहे नाइट में हो, आपको फोटोग्राफी जो देखने को मिलता है वो बहुत ही दमदार देखने को मिलता है। आज के डेट में भी अगर आप पचास हज़ार तक कोई भी स्मार्टफोन उठा के देख लो तो यहाँ पे Pixel 3 का बराबर कोई भी फोटो में नहीं कर सकता है। वीडियो आपका उतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन वीडियो भी समहाउ आप कह सकते हो अप टू थर्टी थाउजेंड का रेंज में जितने भी सारे स्मार्टफोन हैं उसके बराबर यहाँ पे वीडियो आपको क्वालिटी देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको कैमरे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो Pixel 3 आपके लिए काफ़ी एक अच्छा चॉइस हो सकता है। अगर आपका बजट लिमिटेड है और आपको एक अच्छा कैमरा वाला फ़ोन चाहिए तो Pixel 3 आपके लिए एक अच्छा चॉइस बन सकता है। नेक्स्ट बात मैं यहाँ पे करना चाहूँगा बैटरी बैकअप। तो तीन महीने से मैं फ़ोन को रेगुलरली यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम लोग बैटरी की बात करें तो उनतीस सौ पंद्रह एम एच का बैटरी आपको मिल जाता है। बॉक्स के साथ आपको 18 वाट का चार्जर मिलता है। अगर आप सेकेंड हैंड कंडीशन में भी ये स्मार्टफोन को ले लेते हो तब भी ये उनतीस सौ पंद्रह एम एच जो बैटरी है वो आपका लगभग एक दिन चला जाता है। अगर आप ज़्यादा यूज करोगे उस केस में ये एक दिन नहीं जाएगा, लेकिन अगर आप मॉडरेट यूज करोगे तो आपका बैटरी बैकअप एक दिन चला जाता है। तो बैटरी के मामले में भी फ़ोन जो है वो काफ़ी तगड़ा है। आज के डेट में अगर आप टू गुड पे देखोगे, केसीफाई पे देखोगे, सही वैल्यू पे देखोगे या तो अमेज़न पे देखोगे तो सेकेंड हैंड कंडीशन में यही Pixel 3 आपको लगभग 12 से लेके तेरह हज़ार के बजट में मिल जाएगा। और 12 से लेके तेरह हज़ार बजट में अगर आप यहाँ पे Pixel 3 ले लोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा ये पसंद आने वाला है। केवल आपको यहाँ पे एक चीज़ कंसीडर करना है, इसका फ्रंट डिजाइन। फ्रंट में आपको बड़ा-बड़ा बेजल देखने को मिलता है। साथ ही साथ जो लोगों को फाइव जी फ़ोन पसंद है उन लोगों के लिए ये फ़ोन नहीं है।
क्योंकि इसमें आपको 5G का सपोर्ट नहीं मिलता है। लेकिन अगर हम लोग 5G की बात करें तो 2022 में आपको 5G नहीं मिलेगा, लगभग 2023 के मिड में इंडिया में 5G आने का पॉसिबिलिटी है। बाकी ओवरऑल फ़ोन आपको किसी भी एंगल से निराश नहीं करेगा। तो ये था हमारा कंप्लीट वीडियो pixel 3 आप 2022 में खरीद सकते हो, नहीं खरीद सकते हो। बाकी pixel 3 के रिगार्डिंग अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो कमेंट में आप लोग बता देना, मैं कमेंट में आपको रिप्लाई करके जरूर आंसर देने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल था तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल में अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।